हस्बैंड कहीं
चाहे
आप रुक जाइए, मैं बताता
और वोट
क्रिश्चियन हो
हूँ।
देगा
नहीं नहीं
आप रुक जाइए, मैं बताता
आ,
ऐसा नहीं होता।
हूँ। आप रुक जाइए, मैं
मियाँ कहीं और
ऐसा
बताता हूँ।
वोट देंगे
नहीं होता है।
ये बात
बेगम कहीं और वोट देगी
सब एक गाड़ी से जाते हैं
ये बात एक सोच की है।
और बड़े मियाँ छोटे मियाँ
सारी आवाज़ नीचे कीजिए।
सब एक गाड़ी से
कोई आवाज़ नहीं
कहीं और वोट देंगे।
जाते हैं।
जाएगी, सब आवाज़ नीचे कीजिए।
नहीं कौशिक जी।
अब मेरा एक सवाल एके से है। आप सभी लोग रुक जाइए, मेरा एक सवाल एके मिश्रा से है।
आप अगर नहीं
एके के भी इस सवाल का जवाब नहीं मिला कि मुस्लिम महिला विधायक क्यों नहीं, मुस्लिम महिला एमपी क्यों नहीं, मुस्लिम महिला मंत्री क्यों नहीं।
आए
इनका कहना है बीजेपी के साथ मुस्लिम नहीं जुड़ेंगे।
सेफोलॉजी एक परसेंट भी वोट नहीं मिला
एके
चलिए
मुसलमानों का।
एके
मैं उनकी बात मान
एक परसेंट भी
रिप्लाई, एके रिस्पॉन्ड,
लेता हूँ मैं
ना ना
एके रिस्पॉन्ड।
इनकी
मिला है।
डर है भय है नर्सरी केजी ये सब की
अरे मुझे क्या डर है?
एक काम कीजिए, रुक
जाती है ना तो आज
मुझे कौन सा भय है?
जाइए, इन्हीं को बोलने दीजिए।
जो मुस्लिम महिलाएँ आई हैं सबका साथ सबका विकास और विश्वास उसके लिए आप मुझे ये बताइए अभी जैसे कि मिश्रा जी ने कहा कि औरतें डॉक्टर हैं मुस्लिम।
और एके की, और एके की उस बात का भी जवाब दीजिएगा। सुनिए, नेहा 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 नेहा, एके की उस बात का भी जवाब दीजिएगा आप।
देखिए घर एक
देखिए एक मिनट।
एक मिनट रुक जाएं आप।
नहीं नहीं सर सुनिए।
मुझसे आप मुझसे पूछ रहे हैं सवाल?
नहीं नहीं, एके बोलेंगे, एके बोलेंगे, आप रुक जाइए आप।
और जो modi साहब जिन्होंने aaj tak गुजरात सुनिए जो गुजरात में जोनोसाइड हुआ जो गुजरात में कत्लेआम हुआ जब तक modi जी माफ़ी नहीं मांगेंगे मुसलमान कभी नहीं जुड़ेगा उनसे।
एके एके एके, सर सर सुनिए, आपके साथ में एक प्रतिष्ठित पत्रकार बैठे हुए हैं जो फैक्ट्स के साथ बात करते हैं। आप रुक जाइए आप, आपके साथ में एके मिश्रा बैठे हुए हैं।
मैं मैं एक छोटी सी चीज छोटी सी
मतलब एक मिनट रुक जाइए, एक मिनट रुक जाइए, सब लोग रुक जाइए।
जब तक मुसलमानों से माफ़ी नहीं मांगेंगे जो गुजरात में उन्होंने कत्लेआम किया है जब तक वो माफ़ी नहीं मांगेंगे मुसलमान नहीं जुड़ेगा उनसे।
ना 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 ना, no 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 no, एके एके ना, सुनिए सुनिए सुनिए, एके अभी बता देंगे, एके अभी बता देंगे, एके।
तो हाफ हार्टेड चीज़ आप मत करिए हर
वो लिस्ट भेज
अब नहीं,
जगह पहले अपना
दो मिश्रा
अब नेहा,
स्वार्थ मत रखिए।
जी वो लिस्ट भेज दो उस पर चर्चा कर लेंगे आप लिस्ट
एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, अरे उमानंदन जी रुक जाइए।
हर कोई हर
भिजवा दो वो आप।
नेहा नेहा मैं सवाल बोल लूं, मेरा सवाल सुन लें आप।
कोई आप बताइए हाँ जी बताइए।
इस भलाई के पीछे बहुत बड़ा राजनीतिक स्वार्थ है।
ठीक कहना है, नहीं नहीं, एक एकदम ठीक कह रहे हैं, ठीक कहना है, नहीं नहीं, एक एकदम ठीक कह रहे हैं, ठीक कहना है, नहीं नहीं, एक एकदम ठीक कह रहे हैं।
इस भलाई के पीछे बहुत बड़ा राजनीतिक स्वार्थ है। इस भलाई के पीछे बहुत बड़ा राजनीतिक स्वार्थ है।
देखिए, एके इस मुल्क के उन चंद पत्रकारों में से हैं जो कभी भी किसी पार्टी की नुमाइंदगी नहीं करते हैं, जब भी बोला करते हैं अनबायस्ड वे में बोला करते हैं। और हाँ, सबसे बड़ी बात यह है कि अगर चूल्हे हिलानी होती है ना तो किसी भी पार्टी की हिला दिया करते हैं, और एके को इसमें गुरेज नहीं होता। और इसीलिए मैं कहता हूं कि इनके पास असॉल्ट राइफल होती है, तथ्यों की असॉल्ट राइफल होती है इनके पास।
Thank you thank you.
अब की बार मुस्लिम महिलाओं का विश्वास जीता जाएगा और यही एक मास्टर प्लान तैयार हुआ है भारतीय जनता पार्टी के लिए। ये गेम चेंजर साबित होगा या फिर नहीं? बीजेपी के लिए 2022 के विधानसभा चुनाव में ये मास्टर स्ट्रोक साबित होगा या फिर नहीं?
अच्छा करेंगे जो कि कर भी रहे हैं।
एके मिश्रा, एके मिश्रा, इतना आसान है, मुस्लिम महिलाएं आराम से बीजेपी के साथ में आ जाएंगी। अमूमन क्या होता है ना कि परंपरागत तरीके से ये कहा जाता है कि एक मुस्लिम महिला, देखिए कोई बुरा ना माने, लेकिन बहुत जनरलाइज सी एक बात मैं बताता हूं, एक मुस्लिम महिला कंट्रोल्ड होती है अपने पति के जरिए, अपने भाई के जरिए, अपने पिता के जरिए। हिंदुस्तान में एक ये उसकी नियति होती है, और जब कंट्रोल्ड होती है इन मर्दों के जरिए जो पुरुषवादी सोच के होते हैं, तो आपको लगता है कि इतनी आसानी से बीजेपी की सदस्यता ले लेंगी मुस्लिम महिलाएँ?
देखिए राशिद, मैं आपको बताऊँ, <clears throat> बीजेपी ऐसा कोई भी काम नहीं करती, एक स्टेटमेंट या एक शब्द भी नहीं बोलती है जिससे कि उसको राजनीतिक फायदा ना हो।
हाँ। हाँ।
समाज का फायदा होना, किसी और का फायदा होना, वो सेकेंडरी होता है, पहले इनका फायदा होता है। मैं इसी चीज़ पे और बोलता हूँ कि अगर इनको इतनी ही चिंता है तो क्यों नहीं 10-20 मुस्लिम महिलाओं को, पुरुषों को तो छोड़ दीजिए, मुस्लिम महिलाओं को एमपी का टिकट टिकट ये नहीं देंगे साहब, सच्चे दिल से मदद करनी है।
हाँ। हाँ। अब आप रुक जाएँ, अब आप रुक जाएँ। नेहा शालिनी दुआ, आप जवाब दीजिए। कितनी मुस्लिम महिलाओं को टिकट दिया, कितने मुस्लिम महिलाओं को टिकट देंगे? चलिए मैं आगे की बात करता हूं, पीछे छोड़ दीजिए ना।
तो बस अभी सदस्यता तो आप ये बात
2022 में बता दीजिए कितनी मुस्लिम महिलाओं को टिकट देंगे आप?
नहीं नहीं, ये बारह उपचुनाव होने
बताइए, सदस्यता तो आगे कीजिए।
हाँ
वाले हैं, वहीं पूछ लीजिए, बारह
आज तक किसी और पार्टी ने
चलिए 12
बारह सीटों पे उपचुनाव में।
कोई सदस्यता दी तो आज जब सदस्यता दी है तो कल को कल को पार्टी उन्हें टिकट भी दी जाएगी।
सीटों, एक मिनट नेहा शालिनी दुआ, नहीं नहीं हम चीखेंगे चिल्लाएंगे, नहीं नहीं नो नो नहीं नेहा, फिर मैं दूसरा सवाल, फिर मैं दूसरा सवाल करने के लिए आपके पास नहीं आऊंगा। मेरे जो सवाल किया जा रहा है ना, बहुत बहुत लॉजिकली जवाब दीजिएगा और लॉजिक लॉजिक के साथ साथ रैशनल होने चाहिए। 12 उपचुनाव में कितने टिकट मुस्लिम महिलाओं को आप लोग देने जा रहे हैं? चलिए मेंबरशिप दे देंगे, टिकट कितने देंगे ये बताइए।
जो हमारे साथ होंगी, हमारी विचारधारा से जुड़ रहे हैं, उन सभी मुस्लिम महिलाओं को आप देखिए, हर चीज की एक काबिलियत होती है, अगर उस काबिलियत में वो पूरी उतरेंगी तो डेफिनेटली उनको क्यों नहीं टिकट दी
अरे आज भी पास
शाजिया इल्मी,
जाएगी,
बहुत सारी मुस्लिम महिलाएं
शाजिया
क्यों नहीं दी जाएगी?
हैं।
इल्मी, हाँ एक मिनट रुकिए।
शाजिया इल्मी हमारे यहाँ प्रवक्ता हैं और कितने, तो आप बताइए क्या उनको कोई पद नहीं दिया गया?
हाँ शाजिया इल्मी, शाजिया इल्मी टीवी पे नजर आती हैं, टीवी पे नजर आती हैं लेकिन टिकट पे नजर नहीं आती।
क्या उनको कोई पद नहीं दिया गया?
टीवी पर नजर आती है लेकिन टिकट पे नजर नहीं आती शाजिया इल्मी।
हर टाइम हर चीज का ऐसी
आज आपकी आवाज कट रही है। एक के बीच में एक बात यह भी निकल करके आई थी, धर्मवीर चौधरी का ये कहना था कि जो मुस्लिम महिलाएं हैं बीजेपी के लिए महज एक मुखौटा ही है, क्या ऐसा है?
नहीं, बिल्कुल है। देखिए राशिद, तीन तलाक वगैरह या कोई भी बुराई किसी भी समाज में है, सरकार को दूर करना चाहिए, ये अच्छा कदम है, मैं मानता हूँ।
हाँ।
लेकिन होता क्या है, जो मैं बोलना चाहता हूँ, ये सारी राजनीतिक पार्टियां हैं साहब, जैसे ये मट्ठा वगैरह बनाया जाता है ना, मलाई जो निकलती है वो ये खाएंगे, बाकी छाछ वगैरह।
हम्म।
मेरा सिंपल सवाल है, मैं मानता हूं मुस्लिम महिलाओं में भी ऐसा तो है नहीं, पढ़ी लिखी महिलाएं, डॉक्टर इंजीनियर हैं, दो चार को एमपी बनाइए ना, मंत्रालय वगैरह दीजिए, तो खुले दिल से उनको आगे बढ़ाइए, किसी को भी आगे बढ़ाने में कोई बुराई नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
ये कर क्या रहे हैं, मान लीजिए दस मुस्लिम महिलाओं को इन्होंने बनाया, एक मुस्लिम महिला का मतलब पांच परिवार के मेंबर को भी वो कन्विंस करेगी। धीरे धीरे जड़ खोदी जा रही है, सेंध लगाया जा रहा है।
हाँ।
लक्ष्य यहाँ पे भी है, पहले politics करना, वोट बैंक गेन करना। पिछली बार इन्होंने क्या किया, राम भक्तों को मेंबर बनाया, राम मंदिर तो बना नहीं, मेंबर सारे बन गए। अब और विपक्ष को कैसे कमजोर करें और आगे आने वाली जो चुनौतियां हैं, राजस्थान में ये हार गए, दो चार परसेंट वोट कम मिला, वो एडिशनल मार्जिनल वोट ये कहां से लेंगे, तो उनको स्कोप दिख रहा है।
हाँ। हम्म।
तो ये एक भलाई का काम कर रहे हैं, मैं मानता हूं, लेकिन पहला लक्ष्य इनका ये है कि इनका अपना वोट बैंक का साधना।
हम्म।
हाँ।
ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। ठीक है, पॉलिटिकल पार्टी है, करना चाहिए, ये एक रणनीति है।
हम्म।
लेकिन मैं बोलता हूँ कि चतुर्दिक चारों तरफ़ से आप भलाई करिए, उनको जो है केवल इतना नहीं कि छोटे छोटे पोस्ट आपने दे दिए, उनको टिकट भी दे दीजिए।
हम्म। हाँ।
ठीक है, मुस्लिम पुरुषों को आप नहीं देते हैं, मुस्लिम महिलाएँ जो योग्य हैं उनको टिकट दीजिए, उनको संसद में बुलाइए, उनको विधानसभा में बुलाइए, उनकी नियुक्तियाँ ऐसे जगह पे कर, कौन से क्षेत्र में बहुत सारी ऐसी मुस्लिम महिलाएँ हैं जो डॉक्टर, इंजीनियर, उन्होंने देश का नाम रोशन, जो योग्य है उनको दीजिए ना।
हम्म। हाँ। हम्म।
तो हाफ़ हार्टेड चीज़ आप मत करिए, हर
वो लिस्ट भेज
अब नहीं,
जगह पहले अपना
दो मिश्रा
अब नेहा,
स्वार्थ मत रखिए।
जी वो लिस्ट भेज दो उस पर चर्चा कर लेंगे आप लिस्ट भिजवा
एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट। अरे उमानंदन जी रुक जाइए।
हर कोई हर
दो वो आप।
नेहा नेहा मैं सवाल बोल लूँ?
कोई आप बताइए। हाँ जी बताइए।
मेरा सवाल सुन लें आप।
इस भलाई के पीछे बहुत बड़ा राजनीतिक स्वार्थ है।
ठीक कहना है। नहीं नहीं, एक एकदम ठीक कह रहा है। देखिए, एक इस मुल्क के उन चंद पत्रकारों में से हैं जो कभी भी किसी पार्टी की नुमाइंदगी नहीं करते हैं, जब भी बोला करते हैं अनबायस्ड वे में बोला करते हैं। और हाँ, सबसे बड़ी बात यह है कि अगर चूल्हे हिलानी होती है ना तो किसी भी पार्टी की हिला दिया करते हैं, और एक एक को इसमें गुरेज नहीं होता। और इसीलिए मैं कहता हूं कि इनके पास असॉल्ट राइफल होती है, तथ्यों की असॉल्ट राइफल होती है इनके पास।
Thank you thank you
अब मुझे नेहा एक बात वाकई में समझाइएगा। देखिए, politics में जो डिसीजन होते हैं ना, दो चीज़ें, पॉलिटिकल डिसीजन और पॉलिटिकल पोस्चरिंग, ये दोनों टाइमिंग के हिसाब से चला करते हैं। अगर वाकई में मुस्लिम महिलाओं के लिए सदस्यता अभियान की शुरुआत करनी थी तो क्यों ना लोकसभा चुनाव से पहले की गई, क्यों ना विधानसभा चुनाव से पहले की गई? जब सारे चुनाव खत्म हो गए, जब आपको ये पता है अगले तीन साल तक उत्तर प्रदेश में कोई बड़ा चुनाव होने वाला नहीं, बस बाई इलेक्शन ही होने वाले हैं, कोई बड़ा चुनाव नहीं होने वाला है, तो ऐसे में आप लोगों ने चंद लोगों को खुश करने के लिए या मुखौटा बना करके दिखाने के लिए इस तरह का मेंबरशिप कैंपेन आप लोगों ने शुरू किया, ये तो कहा जाएगा ना मैम।
देखिए सबका साथ सबका विकास और विश्वास, उसके लिए आप मुझे ये बताइए, अभी जैसे कि मिश्रा जी ने कहा कि औरतें डॉक्टर हैं, मुस्लिम इंजीनियर हैं, पॉलिटिशियन पॉलिटिशियन होता है, politics politics
और एक एक ही और एक एक ही उस बात का भी जवाब दीजिएगा। सुनिए नेहा, नेहा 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 नेहा, एक एक ही उस बात का भी जवाब दीजिएगा आप। एमएलए क्यों नहीं है? बीजेपी के एमएलए क्यों नहीं है?
अरे मैम क्या बोल रही हैं?
होता है, politics एक अलग
बीजेपी के एमपी क्यों नहीं है?
आपके यहाँ कितने डॉक्टर हर्षवर्धन हैं, वो पॉलिटिशियन कैसे बन गए?
चीज है। मैं यहाँ भजन कीर्तन करने नहीं बैठी, मैं पॉलिटिशियन हूँ।
आपकी पार्टी में कई लोगों का पॉलिटिकल ट्रांसफॉर्मेशन हो सकता है।
क्या समीकरण बैठेगा ये modi जी ज्यादा अच्छी तरह जानते हैं, एक पॉलिटिशियन ज्यादा अच्छी तरह जानता है, आप नहीं जानते, कोई पत्रकार नहीं
अंगूठा छाप लोग मंत्री बने हैं हर सरकार में।
हाँ तो
जानता। तो
स्मृति
politics के लिए आप
politics के
ना
ईरानी है,
लिए कोई भजन
ना मैम,
स्मृति ईरानी
कौम को बेच दीजिए,
कीर्तन करने की हमें जरूरत
मैम एक एक्टर हो
देश को बेच
नहीं है।
करके रवि किशन
दीजिए,
क्यों दें?
एक मिनट,
एक एक्टर
वो
धर्म को बेच
हो के
तो आपने बेचा,
दीजिए,
एक मिनट,
पॉलिटिशियन बन
मुद्दों
वो तो
जाएँगे।
को बेच दीजिए।
आपने बेचा, वो तो
आप politics
एक मिनट,
आपने बेचा,
के
कितने
तभी आज आप
लिए लोगों की
एक्टर हैं जो कि
और तभी आज
बलि ले
पॉलिटिशियन
आप साइड में
लीजिए।
ओके
कटोरा
को आपने उनको
ठीक है, ओके
लेके बैठे हैं और
ट्रांसफॉर्म कर दिया, और
ठीक है,
भाजपा राज कर रही है,
एक मुस्लिम महिला डॉक्टर इंजीनियर है
अच्छा अच्छा अच्छा, हो गया,
क्योंकि भाजपा का यही नारा है, सबका
तो उसको पॉलिटिशियन वो नहीं बन
हो गया,
साथ सबका विश्वास और
सकती है।
अब
कहाँ की
सबका विकास।
रुक जाइए आप।
डेफिनेशन आप ये लेके आए हैं?
इसी वजह से आज मुस्लिम लोग भी हमारे साथ हैं।
हाँ ठीक है,
अगर मुसलमानों के लिए अच्छा करो तो आपको बुरा लगता है, नहीं करो तो आपको
अच्छा ठीक।
अरे मैम लॉजिकल
अरे
बुरा लगता है। कहीं
बोलिए,
नेहा, अरे
तो जीने दो,
आप लॉजिक दीजिए, आप करिए, आप करिए
नेहा एक मिनट रुक जाइए।
जीने नहीं
हाँ एक मिश्रा,
या ना करिए आपका डिसीजन है।
देना आपने फालतू।
अरे
अच्छा करेंगे तो टोकना है, नहीं
आप मुझे बताइए बारह उपचुनाव में
नेहा एक मिनट,
करेंगे तो
कितने
नेहा एक मिनट, शोर
टोकना है।
टिकट दे रही हैं,
नहीं, एक एक
आप लोग अपने गले
मुझे यही बता
मिनट,
में फंदा डाल
दीजिए।
एक एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक आप भी रुक जाइए नेहा मैम, आप भी रुक जाइए, दो मिनट के लिए रुक जाएं आप लोग, दो मिनट के लिए रुक जाएं आप लोग।
लीजिए फिर।
उमानंदन जी को एक बार फिर से यहाँ पर ले आना बेहद जरूरी है। हालाँकि मुझे अभी तक इस सवाल का जवाब नहीं मिला, एक एक के भी इस सवाल का जवाब नहीं मिला कि मुस्लिम महिला विधायक क्यों नहीं, मुस्लिम महिला एमपी क्यों नहीं, मुस्लिम महिला मंत्री क्यों नहीं, इसका जवाब अभी भी नहीं मिला।
आए आए, जैसे आज आप राशिद जी, आप ये बताइए, आज सदस्यता मिली है, कल उनको हम विधायक बना दें, परसों हम उसको,
और एक चीज और, एक चीज और, एक चीज और मैम, ओके ठीक है, ओके रुक जाइए आप,
अरे रवि किशन को कैसे
वो एक
ओके रुक जाइए ना आप, अभी
बना दिया आपने
politics का एक
अभी अभी रुक
एमपी, मुझे
नियम होता
जाइए,
बताइए ना।
है, politics का एक नियम होता
बताता हूं, नियम समझाता हूं मैं।
रवि किशन को कैसे
नेहा एक मिनट
है, उस नियम के
एमपी
रुक जाइए,
हिसाब से चला जाता है।
बना दिया? निरहुआ को एक जो एक्टर है कैसे एमपी का टिकट दे दिया?
आप बच्चे को भी नर्सरी में कराते हैं, केजी में कराते हैं, first second third fourth fifth six seventh eight nine tenth eleventh twelfth,
क्या बेस था बताइए ना। अरे हाँ कंगन को भारती क्या, पढ़े लिखों को
नेहा डिबेट हो रही है, नेहा
twelfth होने के बाद वो
भारती क्या?
डिबेट हो रही है,
कॉलेज में
दो महीने
नेहा डिबेट हो रही
आता है।
पहले की बात है।
आप ये सोचे कि नर्सरी से ही हम उनको
है, नेहा डिबेट हो रही है, नेहा डिबेट हो रही है,
लॉजिकल बोलिए मैम, बिना
विधायक बना दें
Neha this is a debate,
लॉजिक के मत बोलिए।
और सांसद बना दें,
Neha this this the debate, Neha
निरहुआ जैसे एक्टर को जो
मंत्रालय दे दें, तो ऐसा
ये डिबेट हो रही है।
कभी बीजेपी का मेंबर
कहीं नहीं हो सकता। किसी हिंदू महिला के
एक एक मिनट रुक जाइए,
नहीं था, सीधे
साथ नहीं हुआ तो आप
एक मिनट रुक
एमपी का टिकट
कैसे
जाइए, एक मिनट
दे दिया।
एक्सपेक्ट कर सकते हैं?
रुक जाइए, एक मिनट रुक जाइए। सर मेरा मानना यह है कि जिस टोन में, एक मिनट रुक जाइए नेहा जी, नेहा जी एक मिनट रुक जाइए,
तो मेरी बात तो सुनी नहीं गई ना कि बीच में टोक दिया गया। वो टोकना इसीलिए है क्योंकि डर है, भय है। नर्सरी केजी ये सब की
अरे मुझे क्या डर है, मुझे
एक
जाती है ना, तो
कौन
काम कीजिए रुक जाइए, इन्हीं को
आज जो मुस्लिम
सा भय है?
बोलने दीजिए,
महिलाएं आई हैं वो पहले इस चीज को पास करेंगी, ग्रेजुएट होएंगी, तभी तो उनको ये चांस दिया जाएगा, तभी मंत्रालय दिया जाएगा।
हो गया आज ठीक है, चलिए अब रुक जाइए आप, चलिए एक मिनट रुक जाइए आप, अब रुक जाइए।
आप कैसे चाहते हैं ऐसे सब कुछ दे दें?
अब देखिए उमानंदन कौशिक कैसे
अरे तो खुल के बोलिए ना कि वोट
पांच साल तो आपने
बोलते हैं, हम सभी को समझना।
लेना है।
धर्मवीर चौधरी जी चीख चिल्लाहट
सरकार चला ली पहले,
वाह,
नहीं,
पांच साल तो आपने सरकार
मन की बात आप कर लीजिए,
धर्मवीर चौधरी जी चीख
चला ली,
बारहवीं
चिल्लाहट नहीं, नहीं
अटल जी
पास करने के लिए
नहीं
ने सरकार
भी
चीखिए मत
चलाई
बारह
सर,
आप मन की
पहले।
तेरह
बात कर
चीख चिल्लाहट नहीं, बाकी
चौदह साल
रहे हैं, आप भी मन की
लोग भी हैं,
लगती है।
बात कर लीजिए।
चीख चिल्लाहट नहीं, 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 नहीं,
वो हिंदू और वो मुस्लिम औरतों के परिवार को, मुस्लिम औरतों को जो है उनके परिवार में लड़ाना चाहते हैं। ये जो आप ट्रिपल तलाक, ये मैं आज उसके डिप्टी सेक्रेटरी
एक ही बेहतर बताएंगे। चलिए रुक जाइए
माननीय इंद्रेश जी ने
इंडिया आए हुए हैं,
एक मिनट रुकिए, ना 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 ना, एक
कभी महिलाओं को ये नहीं
होम सेक्रेटरी आए हुए हैं,
मिनट रुक जाइए, एक मिनट रुक
कहा कि आप भाजपा ज्वाइन
और उन्होंने कहा है कि
जाइए, नहीं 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 नहीं
करें,
मुसलमानों के साथ
रुकिए, नेहा एक मिनट रुकिए,
कभी भी मुस्लिम महिलाओं को ये
अन्याय हो रहा है इस मुल्क में।
नेहा एक मिनट रुकिए, एक एक नेहा एक मिनट रुक जाइए,
नहीं कहा कि आप भाजपा ज्वाइन करें। ये आप गलत कह रहे हैं, बिल्कुल गलत कह रहे हैं, आपको माफी मांगनी चाहिए क्योंकि उन्होंने कभी
नहीं नहीं, मैं नहीं माफी मांगता हूं।
नेहा हो गया,
देखिए ऐसा है,
ऐसे नहीं कहा।
नेहा हो गया,
कभी उन्होंने ये
डिवाइडर,
नेहा,
बात नहीं कही
देखिए टाइम्स
नेहा कोई,
मुस्लिम महिलाओं से। मुस्लिम महिलाएं उन्हें अपना पिता, उन्हें अपना भाई, आप जाके देखिए कि कितनी इज्जत करती है वो मुस्लिम
मैगजीन ने क्या कहा है, modi जी के बारे में टाइम्स मैगजीन ने क्या कहा है, डिवाइडर इन चीफ कहा है, आपने, आप उसको मान, और, और ये आर्टिकल
नेहा मैं, मैं नेहा मैं बाकी लोग
महिलाएं माननीय इंद्रेश जी की।
किसने लिखा?
से सवाल कर लूं क्या? और प्लीज डिबेट को डिरेल मत कीजिए, पर्सनल एजेंडा की बात नहीं हो रही है, बड़े कैनवास की बात हो रही है। एक ये डॉक्टर वसीम ने एक नया शगुफा छोड़ दिया। इनका कहना यह है कि अगर आ, मुस्लिम महिलाएं, मुस्लिम महिलाएं अगर बीजेपी की सदस्यता ले रही हैं तो ये एक एजेंडा है मुस्लिम महिलाओं का घर तोड़ने का। जरा रोशनी डालिए थोड़ा सा आप।
नहीं देखिए, घर एक
देखिए एक मिनट,
एक मिनट रुक जाएं आप,
नहीं नहीं सर सुनिए,
मुझसे आप किससे पूछ रहे हैं सवाल?
नहीं नहीं एक ही बोलेंगे, एक ही बोलेंगे,
देखिए घर एक
देखिए एक मिनट,
एक मिनट रुक जाएं आप,
नहीं नहीं सर सुनिए,
मुझसे आप किससे पूछ रहे हैं सवाल?
नहीं नहीं एक ही बोलेंगे, एक ही बोलेंगे, फिर फिर डॉक्टर रावत बोलेंगे, फिर उमानंदन कौशिक जी बोलेंगे।
ये ये एजेंडा बीजेपी का घर तोड़ने का एजेंडा नहीं है, उसके पीछे रीजन है।
हाँ हाँ
एक तो बीजेपी जो तीन तलाक और ये सब बातें कर रही है, ठीक है, ये दूर होना चाहिए, राजनीतिक फायदा देखिए। जिस लेडी को तीन तलाक मिल चुका है या जो इस चीज से पीड़ित है, अगर उनको मेंबर बना रहे हैं जिधर इनका फोकस है मुद्दे पे, तो वो तो ऑलरेडी पीड़ित है, वो तो ऑलरेडी घर से निकाली गई है।
हाँ
रही बात अगर कुछ लोगों को ऐसा डर लग रहा है तो उनको क्यों डर लग रहा है भाई? अगर आप पैरवी करते हो कि महिलाएं जाके आगे बढ़े, तो आप इस चीज को ये क्यों सोच रहे हो कि मेरा ये घर तोड़ देगी या पति को छोड़ के या कैसे भी फैमिली को नुकसान करेगी?
हम्म
लेकिन इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है जो मैं बोलता हूं, देखिए हानि लाभ जो भी हो, अपना पर्सनल गेन बीजेपी कैसे इसमें देखती है?
हम्म।
देखिए, डिवाइड करना पार्ट में होता क्या है, एक विशेष तबके को चुना है जो कि पूरी पॉपुलेशन या जितने भी 90 करोड़ वोटर हैं उसमें देखा जाए तो 2-3 परसेंट होंगे ऐसे लोग। महिलाओं का देखें 2-3-4 परसेंट या 5 परसेंट दस परसेंट, इसमें अगर 2 परसेंट तीन परसेंट महिलाएं भी बीजेपी का वोट बैंक बन गई तो आगे आने वाली जो सेचुरेशन लेवल है, जो चुनौतियां हैं, जो एंटी इनकम्बेंसी की चुनौतियां होंगी, वो उससे बीजेपी बहुत अच्छे तरीके से निपटेगी।
हम्म। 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 ठीक है।
और ये ट्रायल है, 12 जो उपचुनाव होने वाले हैं इसी में ये ट्रायल करेगी, टेस्ट मार्केटिंग कर रही है।
हाँ। ठीक कह रहे हैं आप। हाँ। ठीक कह रहे हैं, ठीक कह रहे हैं, ठीक कह रहे हैं।
और क्यामत तक सुन लीजिए कि ना मुस्लिम महिलाएं ना मुस्लिम मर्द इनसे जुड़ेंगे, क्योंकि अगर बीजेपी से जुड़ सकते थे मुसलमान तो अटल बिहारी वाजपेयी साहब के ज़माने में जुड़ सकते थे।
नहीं ना ना ना, अब रुक जाइए आप।
सुन लीजिए आप। और जो modi साहब जिन्होंने aaj tak गुजरात, सुनिए, जो गुजरात में जोनोसाइड हुआ, जो गुजरात में कत्लेआम हुआ, जब तक modi जी माफी नहीं मांगेंगे मुसलमान कभी नहीं जुड़ेगा उनसे।
एक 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 सर सर सुनिए, आपके साथ में एक प्रतिष्ठित पत्रकार बैठे हुए हैं जो फैक्ट्स के साथ बात करते हैं। अब रुक जाइए आप, आपके साथ में एके मिश्रा बैठे हुए हैं।
मैं, मैं एक छोटी सी चीज
मतलब एक मिनट रुक जाइए, एक मिनट रुक जाइए, सब लोग रुक जाइए।
जब तक मुसलमानों से माफी नहीं मांगेंगे, जो गुजरात में उन्होंने कत्लेआम किया है, जब तक वो माफी नहीं मांगेंगे मुसलमान नहीं जुड़ेगा उनसे।
ना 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 no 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 एके एके ना सुनिए सुनिए सुनिए, एके अभी बता देंगे, एके अभी बता देंगे। एके 2019 में, 2014 में और 2009 में सिर्फ तीन इलेक्शंस में ये बताइए डॉक्टर वसीम साहब को कि कितने प्रतिशत मुस्लिमों ने बीजेपी को वोट दिया।
आप माफी मांगेंगे तो मुसलमान जुड़ेगा। एक परसेंट भी नहीं, सब झूठ है।
ये इनका कहना यह है कि मुस्लिम कभी बीजेपी के साथ नहीं जुड़ेंगे, इनका कहना है बीजेपी के साथ मुस्लिम नहीं जुड़ेंगे।
कोई आप, मैं सेफोलॉजिस्ट हूं, I am a psephologist, एक परसेंट भी वोट नहीं मिला मुसलमानों का,
एक एक
चलिए मैं इनकी बात मान
एक परसेंट भी
रिप्लाई, एक रिस्पॉन्ड,
लेता हूं, मैं
ना, ना
एक रिस्पॉन्ड।
इनकी, मैं सुनिए, मैं, मैं देखिए, मैं समझ की बात करता हूं, मैं मानता हूं एक भी मुस्लिम में वोट नहीं दिया, मैं इनसे एग्री करता हूं, लेकिन बीजेपी ने फायदा कहां से लिया?
मिला है ना मिलेगा।
जो पहले सारा मुस्लिम एक ही पार्टी को वोट देता था वो बीजेपी ने बांट दिया,
ना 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 ना, अब एक चीज बताता हूं सर, सुनिए सर सुनिए,
सही कह रहे हैं,
तो फायदा तो मिल गया ना
542 में से
सही कह रहे हैं, ये सही कह रहे हैं।
बीजेपी को, तो वो, वो भी तो आपके ऊपर
542 में से एक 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 एक
मुसलमान
प्रहार हुआ ना।
एक एक नहीं
कभी वोट नहीं देगा,
हाँ,
नेहा एक मिनट रुक जाइए, मुझे
मुसलमान
और धीरे धीरे
जवाब नहीं
बीजेपी को कभी वोट नहीं
सर
नहीं नहीं ना ना
देगा,
आज बट गए हैं कल देने
ना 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 नो नहीं।
और
आज मुस्लिम सबसे ज्यादा
लगेंगे, आज
modi जी के होते हुए नहीं देगा।
सर्वसंपन्न जो है वो
बट गए हैं कल देने लगेंगे।
जब तक modi जी है तो बिल्कुल नहीं देगा।
गुजरात में है, तो गुजरात में मुस्लिम सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा सर्वसंपन्न है, तो किसको वोट देंगे?
आप इतनी, इतनी कमजोर विजन मत रखिए सर। अगर, अगर बीजेपी ने बांट दिया है तो कल उन्हीं में, उन्हीं को
जो उनका विकास करेगा
नहीं नहीं
टुकड़ों में करके मिला
उसी को तो वोट देंगे।
नहीं, हम कहीं नहीं,
लेगी,
आप ऐसी बातें कर रहे हैं, विकास करा है तभी तो वोट मिला है,
नहीं ऐसा होता है, एक परिवार मिलके वोट देता है, कभी ऐसा नहीं होता है
फिर
तभी तो आज
औरत कहीं वोट
वही सर।
दोबारा से
देती है, मर्द
तो कहाँ
चक्कर
कहीं वोट देता है,
स्वतंत्रता नहीं इस्लाम में?
यह है ना कि यहां पर यहां पर
पूरा परिवार मिलके,
सबको
चीखने चिल्लाने के अलावा
चाहे हिंदू हो
स्वतंत्रता मिलनी चाहिए ना,
चीखने चिल्लाने के अलावा शायद
नहीं, चाहे हिंदू हो, चाहे ठाकुर हो,
सबको स्वतंत्रता है सर।
आप लोग जाइए, आप लोग जाइए,
चाहे मुस्लिम हो, चाहे क्रिश्चियन
हस्बैंड कहीं और
मैं बताता हूं,
हो, नहीं नहीं
वोट देगा, हाँ,
आप लोग जाइए, मैं बताता
ऐसा नहीं होता,
मियाँ कहीं और वोट
हूं, आप लोग जाइए, मैं बताता हूं।
ऐसा नहीं होता है।
देंगे, बेगम कहीं और
सब एक
ये बात ये
वोट देगी,
गाड़ी से
बात एक सोच की
और
जाते हैं,
है। सारी आवाज नीचे
बड़े मियाँ छोटे मियाँ
सब एक गाड़ी से
कीजिए, कोई आवाज नहीं
कहीं और वोट देंगे।
जाते हैं। एक
जाएगी, सब आवाज नीचे कीजिए। जहां पर करप्टेड डिबेट हो वहां पर आवाज नीचे कर दिया कीजिए, सीधे नीचे कर दिया कीजिए। सर मैं बताता हूं, पांच सौ बयालीस में से पंचानवे सीटें ऐसी हैं जो मुस्लिम बाहुल्य सीटें हैं। अब सुनिएगा सब लोग, पिछली बार इनमें से इकतालीस सीटें बीजेपी ने जीती थी, इस बार इनमें से पैंतालीस सीटें बीजेपी ने जीती हैं। यह सबसे बड़ी बात है। उससे भी बड़ी बात यह है कि एक बड़ा प्रतिशत मुस्लिमों का बीजेपी के वोट बैंक के तौर पर गया है। और आप चूंकि सेफोलॉजिस्ट हैं तो ये बात कैसे कह सकते हैं कि आ, मुस्लिम जो है बीजेपी को कभी वोट नहीं देगा, मुस्लिम बीजेपी के लिए कभी वोट बैंक नहीं बनेगा। डॉक्टर वसीम साहब कैसे ये बात कह सकते हैं आप?
ये बात कैसे कह गए आप?
देखिए, मेरे मेरी एक बात, जो पाँच साल थे 2014 में हम लोगों ने भी, क्योंकि हमने सोचा एक नई सरकार आ रही है, एक नए एक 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 नए इरादे से एक नए लीडर आ रहे हैं तो बहुत लोगों ने वोट दिया था और मैं ईमानदारी से बात बताता हूँ, मैंने भी वोट दिया था। लेकिन जो पाँच साल में इन्होंने किया, जो उन्होंने लिंचिंग की करवाई, जो उन्होंने कत्लेआम करवाया, और जो अभी पार्लियामेंट में क्या हुआ, अभी पार्लियामेंट में पहली बार हिंदुस्तान की तारीख में ऐसा हुआ कि हूटिंग की गई मुस्लिम मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट की, वहाँ पर अजीब अजीब तरह के नारे लगाए गए, जिस तरीके का वहाँ का माहौल बना दिया गया, तो modi जी ने आज तक उस पर ट्वीट नहीं किया।
डॉक्टर वसीम जी को स्क्रीन पे डालिए, स्क्रीन पे डालिए वसीम जी को।
दूसरी बात यह है कि जो तीन तलाक, सुनिए एक सेकंड मैं एंड कर रहा हूँ, ऐसी जी
अच्छा, आपको दिक्कत आप आप वसीम जी को स्क्रीन पे डालिए, वसीम जी को स्क्रीन पे नजर आने चाहिए वसीम जी। हाँ हाँ, अब ठीक है।
देखिए, जब आपने देखिए मुल्क में इतनी बड़ी समस्याएँ थी, किसान, सुनिए अभी अभी ट्रिपल तलाक, अभी ट्रिपल तलाक का ए, नहीं नहीं हम नहीं डरते।
अरे वसीम जी, इतना डिक्टेटरशिप क्यों? इतने टर्म एंड कंडीशन आप रख रहे हो।
आप ये बताइए, ट्रिपल तलाक से, ट्रिपल तलाक से देखिए तलाक समाजी मसला है। मुझे एक बात बताइए, ये जो तलाक है इस बिल
अरे आप इस
आप
से,
मसले को सॉल्व
पता नहीं कहाँ जा रहे हैं,
इस बिल
नहीं कर पाए, इसलिए
रुक
से मुसल
गवर्नमेंट आ रही है बीच में।
जाइए, धर्मवीर चौधरी को लेकर के आइए, सारी आवाज नीचे।
समाजी मसला है, ये समाजी मसला।
हाँ आदरणीय उमानंदन जी, अब मेरा एक सवाल एके से है, आप सभी लोग रुक जाइए, मेरा एक सवाल एके मिश्रा से है, एके मिश्रा से मेरा एक सवाल है, एके मिश्रा से मेरा एक सवाल है।
नहीं हुई। नहीं कौशिक जी। आप आप अगर भारत माता की जय नहीं बोलते तो आपको यहाँ रुकने का भी हक नहीं है। आप आप भारत माता की वंदे मातरम बोलना चाहिए आपको।
सर रुक जाइए, सर रुक जाइए, सर रुक जाइए, एके मिश्रा से मेरा एक सवाल, सर रुक जाइए ना, अरे महाराज रुकिए।
अगर आप भारत में आस्था रखते हैं, भारत माता में आस्था रखते हैं।
एके मिश्रा, मेरा आपसे एक सवाल है। राजनीति में कहते हैं कि इशू की भी अपनी उम्र होती है, डिसीजंस के भी अपनी उम्र होती है। राम मंदिर का इशू, इसकी भी एक उम्र रही है, कब्रिस्तान शमशान, इसकी भी एक उम्र रही है, और बीजेपी को भी ये समझ में आने लगा है कि ध्रुवीकरण की भी अपनी एक उम्र होती है, लिहाजा अब थोड़ा सा बाकी लोगों को भी साथ में लेकर के चला जाए। और इसी का नतीजा है कि पहले भाषण में सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास जैसा नारा दिया गया, पहले बिल के तौर पर ट्रिपल तलाक बिल लोकसभा में पेश किया गया, और यूपी में महिलाओं को बीजेपी से जोड़ने के लिए बड़ा सदस्यता अभियान अब चालू कर दिया गया है। क्या ये माना जाए कि अब नए युग के साथ नया इशू और नए इशू की नई उम्र शुरू हो गई है?
राशिद, बिल्कुल आप सही बोल रहे हैं। और देखिए, मैं बोलूं, मैं विपक्ष को ये बोलना चाहता हूं, ये बीजेपी की खूबी है। और politics एक इतना कॉम्प्लेक्स, सबसे जबरदस्त, सबसे ज्यादा कॉम्प्लेक्स, सबसे डायनामिक फेनोमेनन है, जहां पे चेंजेस बहुत तेजी से होते हैं।
हाँ।
आप ये देखिए, आपने जितने इश्यू बताए उनकी लाइफ कितनी रही है, एक महीने, दो महीने, तीन महीने, चार महीने, छह महीने, और उसी में उस इशू का बेनिफिट लेकर के कोई हारा कोई जीता, और फिर बदलते हुए मानसिकता, बदलते हुए समय के हिसाब से वो इशू जो है बदल गया, उस इशू को छोड़ दिया। आप देखिए, चुनाव जीतने के बाद वो सारे इशू बीजेपी भूल गई जो चुनाव के पहले उन्होंने उठाए थे, अब एकदम नए इशू आ रहे हैं। वो इस
उमानंदन जी, आपके लिए तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी अगर मुस्लिमों के तुष्टिकरण होने लगा तो राम मंदिर कौन बनाएगा?
ऐसा कोई भी ऐसा कोई भी इशू नहीं है जिसको बीजेपी ना राम मंदिर भूली, ना अयोध्या भूली,
राम मंदिर कौन बनाएगा सर?
राम मंदिर तो ये 500 सालों
ना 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 मथुरा भूली ना काशी भूली
नहीं बना पाएँगे राशिद भाई। ये बीजेपी
चर्चा क्यों नहीं होती है सर?
ना भारत माता को भूली ना राष्ट्रवाद को भूली।
अरे तो राम मंदिर का बिल लाए
आप
ठगने का काम करते
होते सबसे
आप किस
हैं।
पहले।
ये राम मंदिर नहीं
चश्मे से देख रहे हैं के मिश्रा जी?
हाँ
बनाएँगे।
आपको
ये धोखेबाज
अयोध्या तो गए नहीं
पता नहीं है।
लोग हैं।
पाँच साल में।
केवल और केवल यही इश्यू
modi
इन्होंने एक सौ तीस
नहीं है
जी पाँच साल में अयोध्या नहीं
करोड़ लोगों को धोखा दिया है राम मंदिर के
बहुत इश्यू है भारत
गए तो भूल नहीं
ऊपर।
के लिए।
गए हैं तो क्या है?
गरीबी बहुत बड़ा इश्यू
चलिए नेहा
अब ये अगर
है
को सुन लीजिए भाई,
बोलिए कि हृदय
लेकिन ना राम मंदिर
नेहा को
में है राम
तो राम
सुन लीजिए।
तो जाने की
मंदिर भी बनेगा
हाँ
कब
ज़रूरत नहीं।
नेहा को सुन लीजिए।
बनेगा?
बनेगा। चार
बताइए कब
हाँ
महीने के अंदर
बनेगा?
नेहा को सुन लीजिए। नेहा जल्दी बोले, मुझे वाइंड अप करना है।
तारीख बताइए।
नेहा जल्दी बोले आप।
अरे कौशिक जी, आपकी तो हैसियत नहीं।
नेहा को।